हälो गैई स्वेलकम भैक टो हैकर सब आज की इस वीडियो से हम शुरू करने जा रहे हैं C प्रोगामिंग की वीडियो सिरीज अगर आपका कोई बहुत प्रोगामिंग लेंग्वेज में बेक्ड़ोंड नहीं है या फिर आपको कोई भी programming language नहीं आती है तो आप शुरू कर सकते हैं यहां से कोई भी initial requirement नहीं है आप बिलकुल यहां से शुरू कर सकते हैं अगर आपके पास कोई heavy setup या PC नहीं है कोई software अभी भी download नहीं कर रहा है आपने तो भी आप शुरू कर सकते हैं मैं बता जिता हूँ कैसे आप शुरू कर सकते हैं आप सिंपली Google पर जाना और यहां पर लिखना है online c compiler सबसे पहले यह online gdb.com इसको open कर लेना है यह programming.com में कई बार error आ जाते है यह वाला ठीक है आप इसमें open करेंगे और यहां पर अपने code को आप लिख सकते हैं और यहां पर आप यहां से click करके run कर सकते हैं तो आपको कोई software की भी जरूरत नहीं है आप online यहां पर coding कर सकते हैं सीख सकते हैं तो मैं visual studio का use कर रहा हूँ आप देख लेना online कैसे इसको download करते हैं इसमें C की program को run कराते हैं ठीक है कुछ extensions डाउलोड करने पड़ते हैं तो मैंने एक folder बना लिया है C programming के नाम से जिसमें हम इस video की पूरी video series में जो भी हम सीखेंगे वो इसी के अंदर मैं file में store करूँगा तो यह पहली video है मैं बताने जा रहा हूँ कि C programming की beginning कैसे करते हैं तो मैं एक file मना लेता हूँ hello world .c ठीक है तो यह मेरा जो .c है यह extension है अगर आपकी जो language है .c मतलब अगर आप C programming कर रहे हैं तो .c उसका extension है ठीक है अगर आपको C programming की file को run कराना है तो .c से ही save करना पड़ेगा उसको ताकि आपका computer ना कि आपका compiler समझ सके कि एक C programming की file है ठीक है तो start कहां से करते हैं सबसे पहले हमें एक pre-processing directive वो क्या होता है जोसे हम hash include कहते हैं मैं एक पर लिख देता हूँ उसके मैं बता देता हूँ मैंने यह आप लिखा है hash include stdio.h stdio.h जो है यह हमारा header file header file क्या होता है header file समझने के लिए जैसे आपके बहुत सारे boxes है मतलब इसके अंदर ना बहुत सारे functions already save होते हैं अगर हमें कोई भी program में function को आगे use करना है तो हमें उसका header file use करना पड़ता है stdio का मतलब मैं इस program में कुछ ना कुछ input कराने जा रहा हूँ कुछ ना कुछ expect कर रहा हूँ कि मेरा program कुछ ना कुछ output करेगा तो normal program तो यह input या output तो करना ही चीए तो stdio आपको लगबग हर program में लिखना ही है hash include क्या है कि इसको include करो अपने program में सबसे पहले ठीक है यह जो header file इसको include कर देगा यह उसके बाद कुछ चीज़ें आपको याद करनी या समझनी जो भी कहलो जो भी program है आपका main से शुरू होता है ठीक है तो void main अब यह void क्या होता है मैं बता देता हूँ कि void का मतलब होता है कि यह main जो है मतलब compiler जो होता है compilation सबसे पहले main से शुरू करता है run करना execute करना ठीक है तो मेरा compiler यहाँ पर आ जाएगा और वो देखेगा कि void है इसका मतलब यह function जो है कुछ भी value किसी भी other function को या फिर किसी भी other variable को यह function value return नहीं कर रहा code मेरा इतने में ही run होगा ठीक है तो void और इसको एक और तरह से declare कर सकते हैं मैं बताओंगा बाद में void main और int main से ठीक है तो main हर program में कितना भी बड़ा से बड़ा program हो आपको एक नाए एक main जरूर मिलेगा ठीक है main होगा तो ही execution होगा program का main से ही programming start होगी ठीक है अब मुझे कुछ print कराना है output screen पे ठीक है तो उसके लिए मैंने बताया था कि मैं studio का stdio.h का use कर रहा हूं तो इसमें functions होते हैं printf and scanf वो दो function है और भी functions इसमें होंगे मैं बता दूँँआ कौन-कौन से इसमें functions होते हैं ठीक है तो इसमें अभी मैं जो बता रहा हूं आपके वो है scanf and printf scanf से input कराते हैं और printf से output तो printf से output कैसे कराते हैं इस double quotes के अंदर जो भी मैं लिखूंगा वो चीज as it is उठा के वो output screen पर print हो जाएगी जैसे मैं लिखूंगा hello world ठीक है और यहाँ पर लगाना है semicolon semicolon c and c++ programming की जान होती है हर statement के बाद semicolon आता है यह function के बाद क्यों नहीं आया या इसके बाद क्यों नहीं आया वो अलग चीज़ है function में कई बार आता है कई बार नहीं आता है जब आप क्या कहते हैं उसको जब function को declare करते हैं उसके body से पहले तब हमें use करना पड़ता है उसको वो सब हम बाते देखेंगे सीखेंगे अगली वीडियो मतलब इसी series में तो अब मैं इसको run करता हूं मैं सी visual studio यूज़ कर रहा हूं तो ये hello world मेरा output आ गया है ये इसने क्या किया है अगर आप मतलब पहले आपने कभी coding ये तो थोड़ा advance लावल हो गया ये सबसे पहले gc compiler ने मेरा एक output में hello world नाम से एक extension file बनाई है .exe file ये देखे ये चीज रन हुई है ये चीज convert हुई है इसमें और ये चीज execute हुई है hello world में ठीक है तो अब यहाँ पर रेखिए जो भी चीज मैं इस double code के अंदर लिखूँगा वो चीज output में display होगी अगर double code हटा देता हूँ तो फिर error आ जाएगा error आ गया ठीक है ये error आ गया है क्यारा printf में error है तो double code का use करना है आपको अगर कुछ भी चीज as it is आप चाहते हो कि वो मेरी output screen पे display हो तो अगर यहाँ पे मैं hello world के जग़ा कोई number भी लिख देता हूँ तो भी वो output के screen पे as it is display होगा आप देख सकते हैं 3,4,5 मैंने लिखा है और यहाँ पे 3,4,5 output screen पर आ गया है कुछ special characters हैं जैसे मैं अगर यह ऐसे लिख दूँ hello world तो आप देख सकते हैं next line में आ गया है तो slash n का use आप समझ गयोंगे कि next line के लिए यह use होता है मैं आप एक comment भी use कर सकता हूँ this is for next line ठीक है double slash का question mark के नीचे वाला है ठीक है इसका use कर सकते हैं आप comment के लिए comment क्या होता है कि जो compiler ignore कर देता है ठीक है compiler इसको code नहीं समझेगा इसको ignore कर देगा और इस पे ध्यान ही नहीं देगा वो ठीक है यह हमारे लिए होता है जो developers वगरा होते हैं तो उसके लिए होता है कि जैसे बहुत बड़ा बड़ा अगर function होंगे code होगा तो developers को easy रहेगा समझने के लिए कि इसका मतलब क्या है इस function का help मतलब use क्या है क्यों लिखा गया इस function को ठीक है तो comment का use यह था और slash n का मतलब next line वैसी ही slash t होता है spacing के लिए ठीक है अब देख सकते है hello और world के बीच में spacing मिल गई है काफी ठीक है तो इस video के लिए इतना ही channel को subscribe कर देना लाइक कर देना अगर आपको video अच्छे लगे तो share कर देना और अगली video देखिए